Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel life care medicine पर और मैं हूं आपका अपना डीआरएक्स सोनू pharmacy.
हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पुरुषों की यौन संबंधित को ठीक करने वाले पावरफुल टॉनिक के बारे में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ashwandharishta सिरप की संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम कंपोजिशन की कि इस सिरप के अंदर क्या कंपोजिशन पाया जाता है और इस सिरप को पीने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं और इस सिरप से कौन कौन से नुकसान देखने को मिल सकते हैं और कब लेना है और कैसे लेना है और क्या प्रेग्नेंट महिला भी इस सिरप को ले सकती है या नहीं। आज की इस वीडियो में हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखना। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपोजिशन की कि इस सिरप के अंदर क्या क्या कंपोजिशन से मिलकर बनाया जाता है। अश्वगंधा, सविटा, मूसली, मंजिष्ठा, हरिंद्रा और चंदन, यह कंपोजिशन के मिलकर बनाया जाता है। ये मेन इंग्रेडिएंट है। इससे अलग भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स इस सिरप के अंदर पाए जाते हैं। जो मुख्य इंग्रेडिएंट है वो हमने आपको बता दिए हैं। अगर हम इस सिरप का कंपनी की बात करें तो श्री वैद्यनाथ आयुर्वेदिक भवन के द्वारा यह सिरप बना जाता है। अगर इसके हम MRP की बात करें तो 260 रुपये में 450 ml की सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। अब बात करते हैं इसके फ़ायदों की कि इस सिरप को पीने से कौन कौन से फ़ायदे आपको देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहला जो फ़ायदा है, इंक्रीज मेमोरी पावर, मतलब आपकी मेमोरी पावर को इंक्रीज करने का काम करेगी। अगर आपको चिंता रहती है या तनाव रहता है या घबराहट रहती है या चिड़चिड़ापन रहता है, इन सभी को ठीक करने के लिए यह सिरप उपयोग की जाती है। इससे अलग भी जैसे आपको किसी काम में मन ना लगना या नींद ना आना या याददाश्त कमज़ोर हो गई हो, तो इन सब फ़ायदों में यह सिरप उपयोग की जाती है। दोस्तों, अगर आपको कमजोरी आ गई हो या थकान रहती हो तो इन सभी कंडीशन में भी यह सिरप उपयोग की जाती है। इससे अलग आपके शरीर को इम्यूनिटी बढ़ाती है और अगर आपकी पाचन शक्ति खराब है, मतलब आपको सही टाइम पर भूख नहीं लगती, खाना खाने को मन नहीं करता या आपको खाया पिया नहीं लगता, तो इन सभी कंडीशन को भी ठीक करने के लिए यह ashwandharishta सिरप उपयोग की जाती है। अगर हम इसके नुकसान की बात करें कि इस सिरप को पीने से कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकती है, हालांकि ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते, लेकिन फिर भी अगर आपको इनमें से कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करना। जैसे अपसेट स्टोमक, अगर आपका स्टोमक अपसेट हो रहा हो, जैसे डायरिया हो गया हो, कंस्टिपेशन हो गया हो या पेन हो गया हो, तो आप इन कंडीशन में भी सिरप का यूज ना करें और अपने डॉक्टर की सलाह लें। या इससे अलग वोमिटिंग हो सकती है या नोजिया हो सकती है, एसिडिटी हो सकती है और हार्ट बर्न हो सकती है। ये कुछ साइड इफ़ेक्ट है जो सिरप पीने से देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं कि कितनी मात्रा में लेनी चाहिए और कैसे लेनी चाहिए। यह सिरप 2 से 4 चम्मच सुबह शाम पानी में घोलकर पीना है। मतलब 2 या 4 चम्मच लेना सुबह ही और शाम, दोनों टाइम आपको पानी में घोलकर पीना है और खाना खाने के बाद ही पीने की सलाह दी जाती है।
बात करते हैं कि यह सिरप प्रेग्नेंट महिला ले या ना ले। दोस्तों, यह सिरप प्रेग्नेंट महिला को लेने की सलाह नहीं दी जाती। अगर आप प्रेग्नेंट महिला को देना चाहते हैं तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thank you.